नमस्कार, मैं भारती कपासिया, स्वागत है आप सभी का N27 News में। वक्त हो चुका है इस वक्त की बड़ी खबर जानने का। तैयारी है पूरी, कपिल धोनी के बाद रोहित विश्व विजेता। साल उन्नीस सौ तिरासी, साल 2011 ये वो समय है जब भारतीय cricket का हर एक cricket प्रेमी खुश हुआ था। kapildev mahendrasinghdhoni ये वो नाम है जिन्होंने करोड़ों भारतीय cricket फैंस का दिल जीत लिया था। वजह आप जानते ही है कि भारत बना था विश्व विजेता। अब ऐसा ही मौका rohit sharma के हाथों में है, क्योंकि इसी साल 2023 में 50 ओवर का world cup खेला जाएगा। teamindia के उन करोड़ों cricket प्रेमियों को उम्मीद है कि rohit sharma की कप्तानी में भारत तीसरी बार 50 ओवर का world cup अपने नाम करने में सफल होगा। और यह उम्मीद ऐसे ही नहीं बनी, इस उम्मीद की बुनियाद बेहद मजबूत नजर आ रही है। जिस तरीके से भारत इस समय cricket खेल रहा है उसको देखकर तो यही लगता है कि कोई भी टीम सामने आ जाए, teamindia उसको मस्त से पस्त कर देगी। teamindia ने पिछली खेली गई सीरीज में जिस तरीके से जीत दर्ज की है वह उसको नंबर 1 टीम बनाती है। हर एक खिलाड़ी इस समय अपनी योग्यता को समझ रहा है और उसी हिसाब से खेल दिखा रहा है। बल्लेबाजी की बात करें, गेंदबाजी की बात करें या फिर फील्डिंग की, हर एक विभाग में teamindia जबरदस्त नजर आई है। पहले बात करते हैं बल्लेबाजी की। ईशान किशन हो, शुभमन गिल हो या फिर सूर्य कुमार यादव हो, अभी तो हमने विराट कोहली, rohit sharma का नाम नहीं लिया, ये सभी खिलाड़ी बड़े मौके पर रन बना रहे हैं। जी हाँ, बड़े बल्लेबाज तभी कहलाए जाते हैं जब जरूरत होने पर बल्ला लेकर बीच मैदान में खड़े हो, और ये बात teamindia के अंदर नजर आ रही है। teamindia की जीत के लिए कभी शुभमन गिल होते हैं तो कभी ईशान किशन होते हैं या सूर्य कुमार यादव होते हैं, नहीं तो किंग कोहली अपने कंधों पर जिम्मेदारी लेकर आगे बढ़ते हैं। अगर गेंदबाजी की बात करें तो बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी कंधे से कंधा मिलाकर चल रही है। तेज गेंदबाजी को कभी teamindia की कमजोरी कहा जाता था, लेकिन आज मोहम्मद सिराज वनडे cricket में नंबर 1 गेंदबाज बने हैं। यह किसी शान से कम नहीं। बल्लेबाजी हमेशा से teamindia की ताकत रही, लेकिन तेज गेंदबाजी ने बड़े मौके पर परेशान किया। लेकिन भारत के पास इस समय बेंच पर तेज गेंदबाज अपनी बारी आने का इंतजार करते रहते हैं। दीपक चहर, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह, ये तो वह खिलाड़ी है जो रोटेशन पॉलिसी के अंतर्गत खेलते हैं। इनके अलावा teamindia में दस्तक देने के लिए तेज गेंदबाज की कतार लंबी है। cricket में फील्डिंग उतनी ही महत्व रखती है जितनी गेंदबाजी या बल्लेबाजी।
कहावत तो सुनी होगी आपने कि पकड़ो कैच जीतो मैच। अगर एक कैच छूट गया या फिर एक या दो रन मिसफील्ड हो गए तो वह आखिर में जाकर भारी पड़ सकते हैं। शुरुआत से teamindia की फील्डिंग को हमेशा औसत दर्जे की माना गया, लेकिन अब टीम के पास एक से एक धाकड़ फील्डर तैयार है। ऑलराउंडर की सूची लंबी हो गई है। teamindia के पास ऑलराउंडर इस समय भरे पड़े हैं। अब जानते हैं जब cricket में कोई भी मैच जीतना होता है, अगर टीम के पास ऑलराउंडर की कमी नहीं है तो फिर उसकी उम्मीद ज्यादा बन जाती है। टीम के पास इस समय हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, दीपक चहर, वॉशिंगटन सुंदर से लेकर अक्षर पटेल तक बल्लेबाजी और गेंदबाजी कायम है। तो हम कह सकते हैं कि साल 2023 भारत के लिए एक सुनहरा अवसर हो सकता है, क्योंकि teamindia इस समय रोकने से नहीं रुक रही है। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए N27 News।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।